पर अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उसके फूट भेपके मारो या फिर मॉंबत्ती मुझे नहीं पता बस प्लिक हो जाना चाहिए इस ते लैंगे रोम हीटर रॉड लिख आ यहां पर यह वाक्स है जो टते हैं कि जो態 हो यह था है कि अपको दिखा यह यहर दो पीस है विराज़ जिल्द lesson मGGThe तो उनको भी बार्शर में निकाल लेते हैं तो इनका हमें उनको अंधुसर में रख लेते हैं और इसका भी हमें काम नहीं तो इसको भी तक लेते हैं यहां का है तो इसको हम जोड़ जोड़ के और आपको दिखाएंगे क्यों हम इसे इस तरीके समय उज़ नहीं कर सकते हैं तो इसको हमें पहले पीसे में कटिंग करना होगा जो सारे इसे ट्रके का sig момент ले लिया है जो की इसे तुर्प नहीं है क्या यहां पर है लिया हॉ स्कों झोड़ा उसको च्छोटा कर दिया है तोड़के और वंघ्य जोडिय एक शब Cië उपर स्वने ले लिया लिए यह सक और यहिस तरीके से आपर इस सेड में लग जाएगा तो इस तरीके से हमरा element बनके त्यार हो जाएगा तो इसे हम MC से शिपकाएंगे तो इसे हम MC के मदद से इसको शिपका लेते हैं व्याज हमने MC ले लेया है और उप्वेट लेया अचंश से मदद से शिपकाएंगे इस तरीके सें का इस मरूआ करकें जाएगाएंगे व्याज इस तरीके से से उसको पकड़ लेना study एक से लगा देएंगे गाज हमने दूसरे साइड वहले को भी लगा दिया है इसमें और गैज देख सेते हैं कि अच्छे से एकुरेट में गैज सेट हो चुका है बराबर गैज अब देख सकते हैं दोनों सेम सेज का है और जो इसकी डिस्टेंस है गैज वो भी सेम है हमने रखा है इसको मेजर करके तो गैज चले इसको धूप में रख देख सुखने के लिए तक ही एमसिट अच्छ से शुख जाए तो गैज मैंने ग्ने हमने expected दाल दिया था फेबिकी और ही मजबूरप तरीके से शिपर चुका है और गैज इसे में में डूप में रहा धा तो घज गय है तो इसके साथ क्या करके कि इसके ऊपर सیट का हम घ्या चाहिए एक यहां पर दूसर्च Ensать को जैगा तो वह इस तरी इसके साथ हम नाइक्रोम वायर ले लेंगे जो आप इसके जगपे जो हीटर के अलिमेंट आता है उसका भी उच कर सकते हैं या फिर पिर इसका एलिमेंट में जो वायर आता है नाइक्रोम वायर उसका भी उच कर सकते हैं तो आपके इसे का भी उच कर सकते हैं और यह हमारा ज है वाल वातोट फशनद मेंहों जो होल है स्ट a pasLok देंगे और यह से मोफसा कि आझा हिएक इसको य। उनक्रवर इस पर है कि दश्चाव हो चुका है और इसको य। इसको भृट दी ह। ले लेंगे और इस तरीके से इस पर लाइन बना हुआ है तो आपने अज़ ने करूम वायर को हमने पूरा अच्छे तरीके से यहां तक लपएट दिया है राउंड राउंड में और अच्छे सीश्को हमने अब देख साते हैं गयर यहां पे बीच में हमने यह लपर यहां सा ओष यहcountry और ज jadi天 को टेस्टिंग किया है मैं नहीं पूरदयव मुझेfully या पर लेख को चुक की आच्छी टरीके से तो चले कि इसके हम आप बाडी फ्रेम बनाते हैं इसके साथ लिए लेंगे MDA बोर्ड जो कि हम इसी से बनाएंगे जो इसका बाडी होगा रूमीटर का तो जो इसका चोड़ाई है ये 10 cm है जब देशते हैं इसके साथ मार्किंग करेंगे उसके साथ मार्किंग करने के लिए स कि यह लैंड के साथ में 11 संटिमिटर पर मार्किंग लघाना है कि यहिस इसके साथ हम 5 सेंटिमिटर पर बीच में मारक लगाइंगे इसकाथ 40 सेंटीमिटर मार्किंग मारकनिंग्ग लगाएंगे और बीच में फाइब सेंटा में लागा लेंगे कि हमने पूरी मारकींग कर लिया है और आपको बथा भी तिया है इसे तरह से हम क्या करेंगे हम कटिंग दरेंगे केले केले के पिस हमें आस करेंगे और यहां से हिसको यहां तक और जो यह बीच में है इसको कटिंग करेंगे है कंपास कम पास में पेल लगा दिया है और इसके सब क्या करेंगे कि हम उपर से वान सेंटीमेटर छोड़के और नीचे से जो है इसके बीच पॉइंट ले लेंगे हम तुक्त इमने मार्किन लगा दिया यहां पर और यहां से हम एक सर्कल ड्रॉप करेंगे जो कि एक जोस्ट फैन का साइज का होगा तो यह सर्कल यह 7 सेंटीमेटर के बनेगा वह थ्री पॉइंट फैप सेंटीमेटर रखा है अब भी तरी के से कर सकते हैं सर्कल को अच्छे तरी कर दिया है लगाएसके साथ हम कटिंग कर लेंगे इसको मैं जब इसको कटिंग दाने के लिए पेचकर स्कूष करेंगे और यह से कट लेंगे और इसको क्लीन कर देंगा अच्छी तरीके से साफ कर दिया है और राउंड से सर्कल काफी अच्छी बन चुगा है जो और पीस है उसको भी लेंगे और सब को आपस में इस तरीके से हम चिपका देंगे तो तो इस तरे से इसको चिपका नएक जिन सीपका लेते हैं तो इस बख को अमने अच्छे तैरीके सिपका दिया है 64 से खोल और फुक बलू की मद से और काफी यह अच्छे से पक चुका है और ज्यव निकलेगा भी नहीं लेंगे और देख से देक्सेते कटिंग तूट गया था तो यह बीच से हमने कटिंग करके और इसको छोटा भी कर दिया है और तकी बीच में इस तरीके से लग सके तो यह अब लग जा रहा है और गई बीच में दो होल कर दिया है है किया करें कि हम इसको इस तरीके से पहले इसमें म लगा देंगे ले लेंगे हम इसको इसमें लगा देंगे तो इस तरी के से लगा देना है तो गैज हम लगा लेते हैं लगा लेंगे और इलमेंट को हमें यहां पर लगाना है तो क्या करेंगे कि हम इसको इसमें लगा देंगे तो गैज जो होल है उसे नट को बाहर सेट में निकाल देना है तो गैज हम लगा लेते हैं गैज यह लग चुका है इसके साथ नट ले लेंगे तो गैज आपको इलमेंट में मिल जाएगा और इसके पीशेट से लगा देंगे गैज इसके साथ दो पीश वायर ले लेंगे किसी कलरका भी यूज़ कर सकते हैं हमने रेट कलरका वायर ले लिए हैं और गैज क्या कि जो दून एलिमेंट है इसमें एक एक वायर जोड देंगे गैज दोनों वायर को हमने अच्छे से इसमें जोड दिया है और गैज दोनों नट है उसको भी हमने टाइट कर दिया अच्छे तरीके से और गैज जो वायर है वह जोड चुका है इसके साथ एक वायर ले लेंगे जो कि इसमें प्लक भी है और गैज वायर भी तो गैज यह कि आपको मार्केट में 20 रुपीज के मिल जाएगा 20 रुपया का और क्या करेंगे कि हम इसी से पाउर देंगे इसमें तो एक साइड में आपको होल कर लेना है यहाँ पे पीज़ साइड में तो हमने होल कर दिया है पहले ही आप देख सकते हैं तो इस होल से क्या करेंगे कि हम वाईर को अंदर साइज में डाल देंगे जोता करना है और गैज एक वाईर को बड़ा गैज दोनों ही वायर को हमने छेल दिया है अच्छे तरीके से और गैज क्या किनकी कि इसका हम कर देंगे जो एक वायर है उसको एक में जोड़ देंगे और गैज जो दूसरा वाला वायर है उसको दूसरे में जोड़ देंगे इसके साथ टेप ले लेंगे और गैस टेप से इसको टेपिंग कर देंगे तकि गैस साथ सौर्किट ना हो गैस एक पर हम ले टेपिंग कर दिये है और इसके साथ दुसरे वाले पर भी कर देंगे कि टेप्ण हो चुका है जो कि ले लेंगे हम एक्जोश्ट फैन जो गए टुर्वॉल्ट का इस फैन है जब को मारकेट में काफ से साने से मिल जागा और चब फैन पर लिखा देख सकते हैं और यह इसमें आपो देता है इस को से जबशाइब लागा तो जो इसका पीछाला पोर्षान होगा यह अंदर यह बाहर सेड़ में तो इसको हम इस पीचोब इस तरीके से चिपका देगे पैज फैन अच्छे सची पक चुका है टैस के साथ ले लेंगे सौकिट जो गजी टोडोल के भी मिल जाएक है और गजी इससे हम जो इसको हम पाउर देंगे तो गज इस एक पीसेट में आपको होल कर लिए है इसको हम इसमें लगा देंगे जैक को इसमें अच्छे से लगा दिया है पीज से गजी इसके साथ एक स्विच ले लेंगे पुछ स्विच और इससे हम एक जोश्वें के का दिया है चोड़ा सा जिससे की वायर आंदर सेड में जा सके और गज्च क्या किनगी कि हम इसको स्विच को यहां पे बीच यू चूटा है तो जोड देना है अगयर जो जैक है उसको यहां पे जोड़ देना है और जिसका डूसर टर्मिनल उसको स्विच पे जोड़ देना GP हिए इसके साथ जो एकड फैन का पुजितिव है उसे पीओ स्विच के एक हम जोड देंगे कि तर्मियल फे जोड देंगे जो ईए इन गैतर निगेटीव है उसको वह अंदर सीट में बंगे टाल दिया है गैज इसके साथ इसको मेर रीट हो चुका है गैज के साило ओल्ट हो चुका है एज़ो हो चुका है यह explicता जाली तो गयज आप इसके कोटिंग कटिंग कर सकते हैं लेकिन हमारी पास बड़ी जाली थी थोड़े स wait सकते हैं और उसको ही अब ले लिया है औसमें ऑगगे से लगाएंगे तो हमारी जाली जो है वह बड़ी तो गयlaw गया कॉंणि ने कॉटिंग तुटंक नेका क्या इस तौरिए से दोन से मेंने कार दिया है गया नियुक्षित के लिए उपने बैन किया है अलोग हम एतना कि स्कृणि का टिमत्रफ अच्छा कि उसे कुट पर है है तो आप इसको को देखके कटिंग कर सकते हैं इसके साथ इसको हम इसके उपर सेड में चिपका देंगे अजिए अजिए अच्छे तरीके से एगाइज शेट हो चुका है और इस देख सकते हैं गैज बनके और इसको बना सकते हैं और इसको जैसे चाहिए वैसे रख सकते हैं इस तरीके से इस हम इसको सिर्गी से खते हैं कि तो दूनों सेट से परकर सकते हैं गयाते से आप कुमा और जनки आए श nep imagem कर लेते हैं व्यजी रहा इसको כ करन्ट गाइण हम पायर देंगे जसको उसके लगा भादियाँ मैं धोनों को फ्रबी को बी दोनुं को करेंगे तो कि क्योंका लें कि अन्य शारते हां कर दिया है इसके सथे चर्द ट कर लेते हैं कर दिया है थे दिश्कर काल दिया गर्म हो जा रहा है रहा है यह रहा है देख सकते हैं और इसका फिया अच्छे सी वर्क कर रहा है कर झाल को प्यास कर दिया काफी कर वावा यह दे रहा है तरीके से देख सकते हैं और ऊच्छा है सब्सक्राइब कर रहा है दोनों साइड में देख सकते हैं तो आप इसे घर पे अपने असानी से सब्सक्राइब कर रहा है तो गाइज काफी कम खर्च में बन के सब्सक्राइब कर दिना तो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है इसके फूट ठेक के मारो या फिर मॉम्बत्ती मुझे नहीं पता बस प्लिक हो जाना चाहिए